नमस्कार, Cross Fire में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अनुपम प्रसून और आज Cross Fire में हमारे साथ मौजूद हैं झारखंड के युवा सीएम हेमंत सोरेन। बहुत बहुत स्वागत है सर। राज्य में सरकार चलाते हुए आपके नौ महीने बीत गए। जब आप सत्ता में आए उसके बाद से जिस तरह से भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कुछ कार्रवाइयां हुई, उसने सरकार के इरादे को साफ कर दिया। नौ महीने के अपने कार्यकाल को आप किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, नौ महीने सरकार के हुए हैं, लेकिन शुरुआती दौर से आज तक आप देख रहे होंगे कि नौ महीने में तो तीन चार महीने सभी मंत्रियों को अपने कुर्सी तलाशने में लगे, कौन कहाँ बैठेंगे, किस तरीके से सबके एडजस्टमेंट में लगे। अब रहे चार पाँच महीने की बात। चार पाँच महीने में अभी आप देख रहे हैं, विगत दो महीने से हम लोग कोड ऑफ कंडक्ट में हैं, चुनाव संपन्न हुआ है, फिर भी जितना भी कार्यकाल रहा है इसको हम लोगों ने बेहतर तरीके से उपयोग करने का प्रयास किया है। और चाहे गांव हो, शहर हो, किसी समुदाय विशेष हो, हर क्षेत्र को हम लोगों ने एक समानता से देखने का प्रयास किया है, हर वर्ग को एक समानता से देखने का प्रयास किया है। कोशिश हुई है कि सरकार की सभी योजनाओं का लाभ सभी लोगों तक पहुंचे, चाहे शहर के लोग हो चाहे गांव के लोग हों।
जब आप सत्ता में आए तब लोगों को काफी उम्मीदें थी आपसे। कहा यह गया कि झारखंड का एक लड़का माटी से उठकर आज यहाँ बैठा है। जहां पर आप पिछली सरकार के साथ साथ छोड़कर आए थे, आज आप खुद सरकार चला रहे हैं, उससे कितना आगे बढ़ पाया?
एक आम नागरिक की नज़रिया से देखूं तो सरकार से उम्मीदें होती है और लोगों को उम्मीद भी करना चाहिए। हमने पहले भी कहा आपको कि हमने हर पहलू को छूने का प्रयास किया है, चाहे इस राज्य का जो हमारी भावनाएं हैं उसको भी हम लोगों ने टटोलने का, वहां तक पहुंचने का प्रयास किया है। चाहे आंदोलनकारी लोगों को सम्मान देने की बात हो, इस राज्य में आंदोलन रत रहे लोग जो आज के दिन में बूढ़ा बुजुर्ग हो चुके हैं उनको पेंशन देने की बात हो, चाहे पंचायती व्यवस्था को सशक्तिकरण की बात हो, चाहे शिक्षा से संबंधित शिक्षकों की समस्या हो, चाहे अल्पसंख्यक के समुदाय की समस्या हो, लगभग हर क्षेत्र को हमने टच करने का प्रयास किया है। तो मैं समझता हूँ इतनी अल्प काल में, अल्प समय में जो पूरी बिगड़ी हुई व्यवस्था को एक बार में यू टर्न करा पाना, मैं नहीं समझता हूँ कि मेरे बस में तो नहीं।
लेकिन हाँ, ये जरूर है कि समय और मौका मिलेगा तो हम यू टर्न करके भी दिखाएंगे।
आप जब सत्ता में आए, लोगों ने कहा कि आप युवा सीएम हैं, लेकिन युवाओं के लिए नौ महीनों में क्या किया? और अच्छा लगता है जब आपको लोग कहते हैं युवा सीएम है, युवा सोच है।
मुख्यमंत्री चूंकि मैं सिर्फ किसी समुदाय, किसी वर्ग विशेष का नहीं हूँ। आज हमारी प्राथमिकता जितने नौजवान हैं उतने ही हमारे बूढ़े बुजुर्ग भी हैं, छोटे बच्चे भी हैं, यहाँ के हर वर्ग की जिम्मेवारी हम पर है। हाँ, ये जरूर है सबको अपने भविष्य की चिंता होती। कोई भी देश की सरकार सभी नौजवानों को नौकरियां नहीं दे सकती, लेकिन रोजगार उपलब्ध जरूर करा सकती है। आप सरकार की योजनाओं से जोड़े, सरकार की बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं, इतनी महत्वपूर्ण योजनाएं चल रही हैं जो आप नौकरी से भी बेहतर आप उसमें आमदनी कमा सकते हो और स्वतंत्र रूप से अपना जीवन यापन कर सकते हो। नौजवानों को रोजगार से जोड़ने के कई एक रास्ते खोले, कई एक शिक्षा संस्थानें शुरुआत हुई हैं, चाहे पॉलिटेक्निक के माध्यम से हो, चाहे स्किल डेवलपमेंट सब्जेक्ट्स हों, नर्सिंग कॉलेजेस हों, नर्सिंग स्कूल्स हों, इन सभी विषयों पर बहुत ब्रॉड लेवल में इन क्षेत्रों पर काम चल रहा है। आप
चार महीने मंत्रियों को कुर्सियां ढूंढने में लग गई, दो महीने आचार संहिता में बीत गए, तो काम कब हुआ और कितना हुआ?
हमने हर क्षेत्र को छुआ है, हर क्षेत्र को हमने, हर पहलू को हमने टच करने का प्रयास किया और उसमें हम लोगों ने सफलताएं भी हासिल सभी चीजों पर, चाहे इस राज्य में आंदोलन कर रहे आंदोलनकारियों को सम्मान देने की बात जो हमेशा से यहाँ के आंदोलनकारियों द्वारा उठाया जा रहा था, कभी किसी सरकार में उनको सम्मान देने की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई, न सम्मान मिला। हमारे इस सरकार में उन लोगों को प्राथमिकता के आधार पर उनको सम्मान मिला, नौकरियां मिली। राज्य में ऐसे भी बूढ़े बुजुर्ग हैं जहां दो वक्त के अनाज के एक वक्त के अनाज नहीं जुटा पाते थे, आज उन सभी वृद्धाओं को पेंशन देने की योजनाएं शुरू हुई। आज गांव-गांव में बिजलियां पहुंच गईं। आज कुछ क्षेत्र जैसे पलामू गढ़वा क्षेत्र है जहां बिजली आज़ादी के बाद मुझे लगता है कि उस क्षेत्र में बिजली नहीं थी, वहां अब बिजली पहुंच चुकी है पलामू क्षेत्र में। 1980 के बाद यहाँ पर अल्पसंख्यक समुदाय के मदरसों की समस्या थी, उन समस्याओं को का मार्ग प्रशस्त हमने किया।
कह रहे हैं कि काम आपने किया, चाहे जितने वक्त में किया, लेकिन काम किया। फिर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष सुखदेव भगत ये शिकायत कर रहे हैं कि वो सरकार के काम से खुश नहीं है।
नहीं, उस विषय को हो सकता है आपके माध्यम से आपके मीडिया में कहा हो या कहीं आया हो, मैं उससे बहुत ज़्यादा चिंतित नहीं रहता हूँ, क्योंकि हम लोग एक कोऑर्डिनेशन में है, सरकार साथ चला रहे हैं। जब तक हम लोग आमने सामने कोई बातों को ना रखें, उन सब विषयों पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता, ना उस विषय से मैं बहुत ज़्यादा
सर, आपने भी कहा था, आपने भी इसका जिक्र किया था कि आप सरकार के काम से, सरकार को जिस रफ्तार से काम करना चाहिए था सरकार नहीं कर पा रही है।
नहीं, ऐसे
आपने आपने ये भी कहा कि इस सरकार में एक पहिया स्कूटर का है, एक पहिया बैलगाड़ी का है।
हाँ, ये बात जरूर है, कोalition सरकार इस राज्य में बहुत चुनौती भरा होता है, लेकिन इस सरकार को चलाने की भी जिम्मेवारी जो अब हमने उठाई है, तो आपने देखा है कि हमने मंत्रियों को भी बर्खास्त किया है अपने, तो बिल्कुल हम लोग तालमेल और सामंजस्य बनाते हुए चीजों को लेके चल, परिस्थिति के साथ हम लोग चलना सीखे हैं और चला भी रहे हैं। तो शायद अगर ये हमारे में ये क्षमता नहीं होती तो इस राज्य में शायद आज के दिन में भी राष्ट्रपति शासन लागू रहता और शायद इस लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थापित करने की जो भूमिका हमने निभाई है आम नागरिकों के ऊपर, इस राज्य के ऊपर, इस राज्य के कार्यपालिका के ये के ऊपर कि राज्य में विकास के कार्य सरकार के माध्यम से ही होती है, लोकप्रिय सरकार के माध्यम से होती है, तो इसमें राज्य में सरकार होना अति आवश्यक है और इसको लेकर हमने अपने दायित्व का निर्वाह किया है।
लेकिन सीएम अगर ये कहते हो कि सरकार लंगड़ी है, सरकार का एक पहिया बैलगाड़ी, एक पहिया स्कूटर, एक ट्रक, एक ट्रैक्टर का है, तो उनके जहन में कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर तकलीफ तो रही होगी।
तकलीफ आपको तो दिखा ना, मंत्रियों ने जैसे जो हरकत हुई तो उन मंत्रियों को हम लोगों ने बाहर का भी रास्ता दिखाया। तकलीफ जो जो है पब्लिक के सामने रहती है, अगर हमारे बीच की कोई समस्या है तो उसका समाधान भी हम लोग निकालते हैं।
आपके एक मंत्री हैं साइमन मरांडी, वो भी बोल रहे हैं, उन पर कार्रवाई क्यों नहीं?
अब जब इस विषय पर समय आएगा तो उस विषय पर भी हम लोग बातों को चर्चा करेंगे, उसकी उस पर का भी समस्या का समाधान निकालेंगे।
लेकिन सर आपने एक मौका तो दे दिया है विपक्ष को, कांग्रेस के लोग करते हैं तो उन पर अनुशासनात्मक कार्रवाई हो जाती है।
सब के ऊपर, वो मैं अपने ऊपर भी कार्रवाई खुद कर सकता हूँ। सरकार अनुशासित होकर चलती है, सरकार के जिम्मेवार व्यक्ति को अनुशासन पालन करना है।
आपको लेकर शिकायत रही कांग्रेस को भी कि आप बातों को मीडिया में रखते हैं, कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई।
अगर ऐसी बात होती तो मैं आए दिन आपके साथ मीडिया में होता। कितनी बार आप लोगों ने हमारी खबरें मीडिया में छापी हैं, जरा हमें भी बता दीजिए।
एक आरोप लगता है, बहुत गंभीर आरोप है इस सरकार के ऊपर कि झारखंड वो स्टेट है जहां एक सीएम है और एक सुपर सीएम।
नहीं, तो ये ये, ये बात आप लोग, ये
ये मामला सदन में भी गूंजा, एक सीएम एक सुपर सीएम।
भालू आया शेर आया चिल्लाने से कोई विश्वास थोड़ी मानेगा। आप आप ही बताइए सुपर सीएम है कौन?
ये तो आप बेहतर बता सकते।
ऐसा ये, ऐसा होता है क्या? ये कहीं है प्रैक्टिकली क्या? जब हम लोग हैं सत्ता में, जब हम लोग राज्य में सरकार चला रहे हैं तो इस सुपर सीएम का कोई सवाल कहीं हो।
जब आप सत्ता में आए उस वक्त आप कई जगहों पर गए, आपने घूमा और तमाम जगहों पर जहां भी आपको भ्रष्टाचार की शिकायतें मिली आपने कार्रवाई की। पर इसी सरकार में बालू के टेंडर हुए, उसमें आरोप लगा, पोषाहार के टेंडर हुए, उसमें आरोप लगा, किताब के टेंडर हुए, उसमें भी भ्रष्टाचार के आरोप लगे, शराब के टेंडर की बात आई, उसमें भी भ्रष्टाचार के आरोप लगे।
देखिए, यहाँ तो बाल के खाल निकालने में लोग डिग्री हासिल कर चुके हैं। सड़क जल्दी बन गई तो बड़ा इसमें गलत तरीके से सड़क बना, लेट बन गई तो सरकार बनाना नहीं चाहती। इसका क्या जवाब?
कौन है वो लोग?
जिनके बारे में आप कह रहे हैं जो भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं, ये वही लोग हैं।
आपने पिछली सरकार से जिन सात मुद्दों पर नाता तोड़ा था, उन सात मुद्दों का क्या हुआ?
बहुत सारे विषय हैं जिस पर हम लोग आगे बढ़े। अभी जैसे अल्पसंख्यक समुदाय की बात हो, स्थानीयता की बात हो, बहुत सारे ऐसे इशू हैं जिस पर हम लोग आगे बढ़ चुके हैं। काफी दूरी हम लोगों ने तय कर ली।
स्थानीय नीति पर एक कमेटी बनाई गई, उस कमेटी के तकरीबन तीन महीने से ज़्यादा होने चले, नब्बे दिनों में रिपोर्ट देनी थी उस कमेटी को, वो रिपोर्ट अब तक कहाँ है किसी को पता नहीं।
अभी बहुत सारे जो लोग कमेटी में मेंबर में हैं, आप उनसे जानकारी लें। मेरे पास तो पूरा प्रारूप आएगा तब मैं इस विषय पर आपको विस्तृत रूप से बताऊंगा। लेकिन जो भी चीजें अभी आई हैं आप उन लोगों से पूछे तो ज्यादा बेहतर है। हमारे पास वो रिपोर्ट अभी आई नहीं है, लेकिन बहुत तेजी से इस विषय पर ये हो रहे हैं, लोग काम कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि राज्य के सभी पहलू जो राज्य में आदम जमाना से रह रहे हैं उनके विषय में भी लोग काफी गंभीर हैं। जो लोग बाद में भी आके बसे हैं, जो लोग यहाँ मूलतः यहाँ पर आप बसिंदे हो चुके हैं, उन विषयों पर भी लोग गंभीरता से चर्चा कर रहे होंगे। और सभी लोगों को, सभी समुदाय के लोगों को ध्यान में रख कर के ये चीजें बन के आएंगी।
सरकार में किसकी चल रही है और मुख्यमंत्री की कितनी चल रही है?
मुझे नहीं लगता है कि इस सवाल का कोई आधार है और मुझे नहीं लगता है कि इस सवाल का जवाब भी देना कोई उचित है।
लेकिन सर ये सवाल वहां पर पूछना जायज हो जाता है जहां पर खुद सीएम के किसी फैसले पर सवाल खड़ा कर दिया जाए।
सबको अपनी भावनाएं रखने का अधिकार है, लेकिन जो नियम संगत कानूनन तरीके से जो सही है उसी पर सरकार काम करती है।
यूं तो सत्ता पक्ष के जो लोग होते हैं वो विरोधी से परेशान होते हैं, आप अपनों से परेशान हैं।
मैं किसी से परेशान नहीं हूं, मैं सत्ता पक्ष से परेशान हूं न विरोधियों से परेशान हूं। मैं अपना काम कर रहा हूं। जिस दिन मुझे लगे कि अब काम नहीं हो सकता है उस दिन मैं निर्णय लूंगा।
आचार संहिता जब से लागू हुआ, अगर उसको छोड़ दें तो हर महीने में तकरीबन दो बार ट्रांसफ़र पोस्टिंग हुआ है और ट्रांसफ़र पोस्टिंग को लेकर ही विपक्ष आपके ऊपर हावी होता रहा है। शीत सत्र में भी ये मामला उठा, मानसून सत्र में भी ये मामला उठा, जब आपकी सरकार बनी थी उस वक्त भी ये मामला उठा था। क्यों इस तरह के आरोप आप पर लगते रहे और आप अब तक आपने इस पर कोई ठोस जवाब नहीं दिया?
देखिए, ये सारी बातें विभागीय मंत्री द्वारा चीजें लाई गई हैं और आप देखेंगे कि हमने व्यक्तिगत तौर पर कोई ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं के बराबर की।
लेकिन सर चूंकि आप नेतृत्व कर रहे हैं,
अब चूंकि नेतृत्व करने की बात कही गई है और उस पर लोगों का जो मंतव्य आया है, मैं उनमें भी यही कहता हूं कि वो भी बातें निराधार हैं। आरोप लगाना, आरोप मढ़ना बहुत आसान है। मंत्रियों ने भी इस बात को कहा। मैंने कहा कि जो लोग इस बात को मेरे ऊपर या इस बात को रखने का प्रयास कर रहे हैं या फिर आरोप लगाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये आरोप सिर्फ बोलने से नहीं होता है। तथ्यों के साथ आए, हमें प्रमाणित करें। आप स्वतंत्र हैं, आप कोर्ट जा सकते हैं, आप हर वो काम करने में सक्षम है जहां आप हमको कटघरे पे खड़ा कर सकते हैं।
अगर पहाड़ों पर रहने वाले, गांवों में रहने वाले, जंगलों में रहने वाले लोगों का काम नहीं हुआ तो वो हेमंत सोरेन को जानते हैं। उनकी नाराज़गी हेमंत सोरेन से होती है, विभागीय मंत्रियों से नहीं होती।
मैं वही तो कह रहा हूं कि मैं आज वो स्वतंत्र है, मुझे कटघरे पे खड़ा करने के लिए हर वो उनके पास दरवाजा है जिसको वो खटखटा सकते हैं और मैं पूरी तरीके से तैयार हूं उन सभी चीज़ों को जवाब देने के लिए। जो नियम संगत है, कानून संगत है, उसी के तहत काम हो सकता है। उससे हट के ना मैंने की है, ना मैं आगे करने की कोई प्रयास करने की ऐसी सोच रखता हूँ।
आप एक लगातार बयान देते आ रहे हैं अपने तमाम भाषणों में, और बहुत गंभीर बात है वो, कि जो लोग भी सत्ता के लिए राजनीति नहीं कर रहे वो एनजीओ खोल ले। तो क्या ये माना जाए कि अगर आप राजनीति में आए हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है, वो सत्ता?
हम आज विधायक बनते हैं तो विधायक बनने के बाद और हम अच्छे बेहतर कर सकें। सत्ता के प्लेटफॉर्म्स हैं ये, ये प्लेटफॉर्म्स पॉलिटिकल लोगों के लिए। और जब हम इसमें आए तो लोगों को ये लगा कि ये इसी के लिए मरा पड़ा, तो मैंने कहा कि चलो भाई, मुझे तो आपने कह दिया कि मरे पड़े, मैं इसी सत्ता इसी कुर्सी के लिए भाग दौड़ कर रहा हूं। मैं उनसे ही पूछना चाहता हूं वो किस लिए भाग दौड़ करते हैं? आखिर राजनीति में आने का उनका ध्येय क्या है? लोगों का सेवा करना, लोगों के इच्छाओं को पूरा करना, यहाँ के विकास कार्यों को धरातल पर उतारना। तो आप जहां जहां बैठे हैं उस उस तरीके से करते हैं और स्वाभाविक है कि ये चेयर इस सिस्टम का सबसे टॉप चेयर आप इसको कहेंगे, तो स्वाभाविक है यहां से आप बहुत बड़े पैमाने में आप चीजों को एक्सेस करते हैं, बहुत बड़े पैमाने में लोगों के विषय में सोच सकते हैं।
आपने कब ये सोचा था कि आपको सीएम की कुर्सी पर बैठना है?
ये कभी मैंने सोचा नहीं था। मैं अपने काम के अनुरूप आगे आया और परिस्थितियां ऐसे बनती गई कि मुझे ये जिम्मेवारी निभाने का मौका मिला।
आप इसके पहले डिप्टी सीएम थे और उसके बाद सीएम बने, तो इस तरह से परिस्थितियां बदली, आपने वो भी देखा। किन हालातों में आप ये तैयार हुए कि हाँ मुझे इस राज्य में सरकार बनाना है?
बहुत सारे लोग तो सत्ता गिराया, उसमें भी लोगों ने गालियां दी, सत्ता बनाया उसमें भी गालियां दी। लोग करे तो क्या करे,
सबसे कमजोर हेमंत सोरेन।
सबको यही लग रहा है कि हेमंत सोरेन ही सबसे कमजोर कड़ी है और सभी वो काम हमने करके दिखाए। और मैं समझता हूं कि जितनी भी चैलेंज हमारे सामने आ रहे हैं उन सभी चैलेंजों को मैं अपने सिरे लूंगा।
जेएमएम में इस वक्त किसकी चल रही है?
जेएमएम में किसकी चल रही है इसमें कोई सवाल ही नहीं है। इसमें आदरणीय गुरुजी हैं, उन्हीं के सोच से हम लोग चलते हैं।
आपके विधायक आपके ऊपर आरोप लगाते हैं कि हेमंत सोरेन की चल रही है।
मीडिया के विषय पर हम बहुत ज़्यादा टिप्पणी नहीं करना चाहते हैं। मैं जानता हूं कि हमारी पार्टी बिल्कुल अनुशासित तरीके से कार्य करती है, संगठन अपना काम करता है।
संगठन में सब कुछ इस वक्त अच्छा चल रहा है?
बिल्कुल, इसमें कहीं कोई बट ही नहीं है।
तो अगर अच्छा चल रहा है, हेमलाल क्यों छोड़कर गए, विद्युत वरण क्यों छोड़कर चले गए?
ऐसा नहीं है कि इसको हथकड़ी से बांध के रखा जा सके। मैं समझता हूं कि इस राज्य में जिस तरीके से राजनीतिक कद झारखंड मुक्ति मोर्चा का बढ़ा है और जिस तरीके से झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अपने राजनीतिक कार्यक्रमों के माध्यम से लोगों का विश्वास जीता है, इसमें बहुत लोग हताहत हुए, बहुत पार्टी के लोगों ने अपनी पसीना तो पसीना बहाया, अपने खून भी बहाए।
आपकी पार्टी को तोड़ने के लिए?
स्वाभाविक है कि जहां पार्टी में इतनी कुर्बानियां देते हो लोग, उस पार्टी में हर आदमी को कुर्बानी देने में आज के दिन में जितने मोह माया में लोग फंसे पड़े हैं, शायद ही लोग दे पाए। और इसके गवाह आदरणीय गुरुजी हैं।
लेकिन हेमलाल काफ़ी करीब माने जाते थे गुरुजी के। साइमन मरांडी जो आजकल आंख दिखा रहे हैं वो भी गुरुजी के काफ़ी करीब माने जाते थे। पौलुस सोरेन जिन पर कितने गंभीर आरोप लगे और कहा यह गया कि गुरुजी ने एक विधायक पैदा कर दिया, लेकिन आज वो खुद आपकी आपसे बगावत करने को तैयार है।
मैं सिंपल कार्यकर्ता हूं, सिंपल पार्टी का एक सिपाही हूं, मेरा किसी से कोई रंजिश नहीं।
ऐसा क्यों हो रहा है कि लोग जेएमएम की टिकट पर जीतते हैं, काफी करीब पहुंचते हैं गुरुजी के और उसके बाद छोड़कर चले जाते हैं? क्यों ये क्यों? आपने महसूस तो किया होगा ना?
शायद झारखंड मुक्ति मोर्चा उस तरीके का पार्टी नहीं है जहां हर नेताओं की हर इच्छाएं पूरी हो सके, क्योंकि ये सोशल एक्टिविटीज में ज़्यादा रहती है, समाज सेवा में ज़्यादा रहती है और इस पार्टी में बिना मेहनत किए कुछ फल हासिल नहीं हो पाता।
गुरुजी से कभी इस मसले पर बात हुई आपकी?
सभी उनके मार्गदर्शन पे होती है और उनको किसी चीज़ को समझाने और बताने की आवश्यकता हमें नहीं पड़ती है।
आप कांग्रेस के लिए चुनाव प्रचार कर रहे थे, पर कांग्रेस का कौन सा बड़ा लीडर गुरुजी के चुनाव प्रचार में आया?
जहाँ जिसकी जो महसूस हुई लोग वहाँ गए,
तो आपके नेताओं की जरूरत महसूस नहीं हुई कांग्रेस को?
हम लोग गए हैं।
सरकार पर एक गंभीर सवाल उठ रहा है कि सरकार संकट में है, अंक गणित को लेकर सदन के पटल पर सरकार अंक गणित हासिल कर पाएगी?
वो दिखाने की चीज़ है, बताने की आवश्यकता नहीं।
दो विधायक टीएमसी में चले गए, सरकार को सपोर्ट दे रहे थे, चाबी टीएमसी के हाथ में चली गई। कहा यह जा रहा है आरजेडी के लोग तो आपके साथ ही हैं, जेडीयू के नेताओं से भी बात हो रही है आपकी,
जो हमारी टीम है जिसके साथ हमने सरकार बनाई है, हम लोग बिल्कुल अभी इंटैक्ट हैं। और रही बात, सरकार में अकेले नहीं चला सकता, स्वाभाविक है गठबंधन में ही ये सरकार चलेगी। और जिस दिन लोग नहीं चाहेंगे सरकार नहीं चलेगी।
तो ऐसे भी कुछ लोग हैं क्या?
इस विषय पर अभी कहना जल्दबाजी होगा। जब इसकी जरूरत आन महसूस होगी तो फिर हम आप लोगों को सरकार चलेगी कि नहीं चलेगी ये सभी स्पष्ट करेंगे।
अगर ये गठबंधन विधानसभा चुनाव तक रहा तो आप कितनी सीटें मांगेंगे, कितनी सीटों पर जेएमएम चुनाव लड़ना चाहेगा?
ये बहुत जल्द हो जाएगा बात। इस
अभी लोकसभा चुनाव के नतीजे आ रहे हैं और इस लोकसभा चुनाव के नतीजों का असर देश में पड़ेगा और शायद इसका असर आपकी सरकार पर भी पड़ेगा। कितना पड़ेगा?
क्या होगा नहीं होगा ये तो सोलह तारीख ही तय करेगा। इस वजह से कौन क्या कर रहा है, कहाँ क्या हो रहा है, उसकी मुझे ज्यादा चिंता नहीं है। मुझे चिंता है कि अपने राज्य में हमें क्या करना है, हमको किस और आगे चलना है, कैसे लोगों के लिए काम करना है, मैं उस पर ज्यादा चिंतित रहता हूँ।
कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई सरकार के लिए, लगता है कि कोऑर्डिनेशन कमेटी के पास कोई ध्येय है? क्योंकि सारी बातें मीडिया में ही आ जाती हैं,
जो बातें कोऑर्डिनेशन कमेटी की होती है वहां रखी जाती है, जो बातें मीडिया में जानी होती है वो मीडिया में जाती है।
लेकिन चलते चलते हम ये चाहेंगे कि आपका लक्ष्य क्या है वो आप हमारे दर्शकों को बताएं।
झारखंड प्रदेश जहां विकास के अपार संभावनाएं हैं, दुर्भाग्य की बात है अभी तक उन संभावनाओं को हम तलाश नहीं पा रहे।
थैंक यू सर, आप हमारे साथ जुड़े। तो इसी के साथ आज Cross Fire में बस इतना ही। अगले अंक में एक नए मेहमान के साथ आपके पास फिर होंगे हाजिर। तब तक के लिए नमस्कार।